नमस्कार दोस्तों कैसे हो आज हम आपके लिए कराए है हाइकोट में निकली भरती के बारे में हाइकोट में भरती निकली है और इस पोस्ट को यदि आपको अपलाई करना है तो यह वीडियो अंतक जरूर देखेगा इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकरी बताएंगे कि आप किस तरीके से इस पोस्ट को अपलाई कर सकते हो और जॉब आ सकते हो जो की हाइकोट में हो रही है तो देखा चाहते हो यह जो वेकेंसी है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आपको इक इंपर्टन लिंक दी है जिस पर आप क्लिक करकर हमारे ओफिस्चल एबसाइट याने की gvtjob.com पर आ सकते हो यहाँ पर आकर आप इस आर्टिकल के पेज में आ सकते हो डारेकली और इस जॉब के सम्मंदित बूरी जानकर याशनी से पराप्त कर सकते हो और इस पोस्ट को अपलाई कर सकते हो जो की हाइग कोट में हो रही है तो दोस्ते जो वेकेंसी है हाई कोट मे वेकेंसी है और प्रतिम आपको वेतन यहाँ पर अच्छा खासा मिल जाएगा जो कि 14,800 से अधिक है और अधिक तम 47,100 रुपीस तक आपको यहाँ पर वेतन मिल सकता है जॉब लोकेशन जो आप पर गुजरात तो सिलेक्ट होने पर आपकी पोस्टिंग गुजरात में होगी तो हमारे जो भी उमेदवार गुजरात से है या गुजरात में जौब पाना चाहते है इस सुनेरे आउसर का आप ज़रूर लाब उठाएगा और जितना चलती हो सके इस पोस्ट को अपलाई करिएगा Education qualification इस पोस्ट को अपलाई करने के लिए आपको आठवी पास होना ज़रूरी है SSC in Discipline from Recognize University याने 10th pass उमेदवार भी इस पोस्ट को अपलाई कर सकते है Age limit 18 to 45 years है याने 18 से अधिकतम 45 years के उमेदवार इस पोस्ट को अपलाई कर सकते है Age relaxation यापर applicable है SCST category candidates के लिए 5 साल का Age relaxation है OBC category candidates के लिए 3 साल का Age relaxation है और person with disability candidates के लिए 10 साल का Age relaxation याप पर दिया गया है Selection procedure जो है वो return test और interview पहलाई के दवारा होनी वाली है प्रतीमा आपको यापर वेतन जैसे आच्छा का से मिल जागा पर है आपको application fee भी भरनी है application fee के बार में जानकरी देख लेते हैं जनरल और OBC category candidates के लिए application fee है 300 रुपए SCHT category candidates PWDA तथा access candidates के लिए application fee है 150 रुपीज यह जो application fee है आप online credit card, debit card या internet banking से भी apply कर सकते हो starting rate apply करने के लिए 1 November 2018 है तो 1 November से आप online आवेदन करना शुरू कर सकते है और अधिकतम 30 11 2018 यानि कि 30 November तक आप इस post को apply कर सकते हो 30 November तक का आपके पास time है तो हमारे जो भी उमेदवार इस post को apply करना चाते है जो गुजरात से है या गुजरात में job पाना चाते है तुरंत apply करकर आपका application निशित करिएगा और इसे jobs के जानकरी याद आपको पाते रहना है तो जरू हमारे चैनल को भीड़ दी जाएगा और हमारे official website पर भी आकर ही जो आपके सम्मधित आप जानकरी प्राप कर सकते हो यह official notification है जो गुजरात high code के द्वारा चारिक की गई है और यह जो पूरी PDF है गुजराती में दी गई है तो जो भी उमेदवारों को गुजराती आती है वे इसे आराम से या आसानी से रीड कर सकते है तो जो भी हमार उमेदवार इस जानकरी को प्राप्त करना चाते है तुरंत वीडियो के description में जो link प्रोवाइड किया है उसे आप official website पे आकर यह जो article दिया गया है उसे read कर सकते हो और इस PDF और official website पर जाकर भी आप आसनी से इस post को apply कर सकते हो जो की गुजरात high court में हो रही है तो दोस्तों कुछ इस तरीके से भरती हो रही है तो यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताईएगा यह वीडियो आपको पसंद आई है तो जरूर लाइक करे और आपक करते ही वीडियो आपके पसंद आई होगी यह वीडियो आपको पसंद आई है तो जरूर आप इसे लाइक करेगा और आपके कोई सुचाव हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करेगा हम आपके साथ मेलेंगे ऐसे किसी और वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए धन्य बाइ बाइ